Hello everyone, Ritu Khanna good life में आपका स्वागत है। जैसा कि आज आपने मेरे वीडियो का टाइटल पढ़ा होगा किड्स स्पेशल, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपके बत, मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप एक यूज़फुल गैजेट की मदद से अपने बच्चों की हेल्प ले सकते हैं, जो उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो फ्रेंड्स मेरे पास है ये एक पूड़ी प्रेसर जो काफ़ी यूज़फुल है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में पूड़ी बना रहे हैं तो इससे आप बड़ी जल्दी जल्दी पूड़ियाँ बेल सकते हैं और इसका इस्तेमाल करना काफ़ी आसान आसान है। स्पेशली 12 से 14 साल के जो बच्चा होता है वो आपकी इसमें बहुत आसानी से मदद कर सकता है। तो फ्रेंड्स इसमें आप पूड़ी के साथ साथ अपने बच्चों को चपाती बनाना भी सिखा सकते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं पूड़ी बेलना या चपाती को बेलना थोड़ा सा ट्रिकी रहता है, तो इसकी मदद से वो काफ़ी आसानी से सीख सकता है और आपकी मदद कर सकता है। और 12 से 14 साल के बीच के जो बच्चे होते हैं वो एक काम बहुत आसानी से सीख जाते हैं और आपको भी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। और इस गैजेट की जो कीमत है वो भी ज़्यादा नहीं है, वो तीन सौ चार सौ रुपये से लेकर छः सात सौ के बीच में आ जाती है। ये मैंने अंडर फाइव हंड्रेड ही लिया हुआ है और ये काफ़ी अच्छा है और काफ़ी यूज़फुल भी है और इसका इस्तेमाल करना भी काफ़ी आसान है, क्योंकि गोल चपाती बेलना और पूड़ी बेलना एक ट्रिकी काम ही होता है और इससे ये काम काफ़ी आसान हो जाता है। अगर आप किसी काम में बिज़ी हैं तो आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं इसका इस्तेमाल करना, वो अपने लिए चपाती भी बना सकता है। नॉन स्टिक तवा आजकल आते हैं जिसमें किसी भी चीज़ के जलने का ख़तरा या चिपकने का कोई ख़तरा नहीं होता है, कोई डर नहीं होता है, तो इसका इस्तेमाल बच्चा काफ़ी आसानी से सीख लेता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ कि इसकी मदद से आप कैसे अपने बच्चों से हेल्प ले सकते हैं और उनको सिखा सकते हैं और इसको वो काफ़ी इंजॉय भी करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं बनाती हूँ आपके सामने पूड़ी या चपाती। मैं आपको इसका एक ट्रायल दे देती हूँ।
तो ये आटा हमने गूंद के रखा हुआ है।
देखिए मैंने आटा गूंद के रखा हुआ है और इसकी मैं एक लोई बना लूँगी।
अब हम इसे थोड़ा सा लोट लेते हैं।
देखिए हमने ये लोई बना ली है। अब आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा लें या फिर सूखा आटा भी लगा सकते हैं अगर आप चपाती बना रहे हैं। पूड़ी बना रहे हैं तो आप घी लगा लीजिए। तो हमने घी लगा लिया है। अब हमने इस पेड़े को बीच में रख दिया है और बस हल्का सा प्रेस करेंगे।
तो देखिए हमारी कैसे गोल पूड़ी या चपाती आप इसे कुछ भी बना सकते हैं। और इसका इस्तेमाल जो है काफ़ी आसान है और बच्चे इस तरह की चीज़ों को काफ़ी जल्दी सीख जाते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। और स्पेशली 12 से 14 साल के बच्चों के लिए ये काम सीखना कोई मुश्किल भी नहीं है। अगर आप किसी काम में बिज़ी हैं तो वो इस अपने लिए आराम से कोई चपाती बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये बात और वीडियो अच्छी लगी होगी, ऐसी मैं आशा करती हूँ। Thank you.